बारत में कोरोना मामलों की रफ्तार कम होने का नाम नहीं ले रही है एक बार फिर देश में 20,000 से ज्यादा मामले दर्च किये गए हैं स्वास्य मंचाले की तरफ से जारी आकडों के मताबिक पिछले 24 गंटे में 20,044 नए कोविड मामले सामने आए हैं वही 56 लोगों की कोरोना से मौत हुई है इसके बाद कोरोना के कोलेक्टिव मामलों की संख्या 1,440,760 तक पहुँच गई है कोरोना की ताजा डेटा के मताबिक पिछले 24 गंटे में 18,301 लोग कोरोना से ठीक हुए हैं वही अगर डेली पॉजिटिविटी रेट की बात करें तो फिलहाल वो 4.80% है वही कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच देश भर में वैक्सिनेशन की रफ्तार भी तेज़ी से बढ़ रही है भारत में वैक्सिनेशन का आगड़ा 200 करोड के पार पहुँचने वाला है जिसे कोरोना के दोनों डोस लग चुके होंगे वही देश में 18 साल से उपर के सभी लोगों को कोरोना का बूश्टर डोस मुफ्त मिलने लगा है पहले ही दिन बूश्टर डोस देने वालों की संख्या 15 गुना से ज्यादा बढ़ गई शुकरवार शाम 6 बजे तक लगबग 13 लाख लोगों ने बूश्टर डोस लगवाई बता दे कि इस आईउ वर्ग के लोगों को 10 अपरेल से बूश्टर डोस देने की शुरुवात हुई थी इसके बाद 96 दिनों में 69 लाख लोगों ने ही डोस लगवाई थी ये रोज आस्तन 81,306 था